Hello everyone, I am Priyanka Gaur. Welcome back to my channel Learning with Pace. अभी हम लोग बात करेंगे about the inequality and discrimination. Inequality का मतलब होता है असमानता, डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है भेदभाव। ठीक है, हमारा ऊपर ना एक छोटा सा पैराग्राफ है जो रह गया एक बॉक्स में, उसको कंप्लीट कर लेते हैं। यहां से क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। The children you see in the illustrations here were seen as disabled. यहां पर आप ये बच्चे देख रहे हो जो एग्जाम्पल के तौर पर आपके सामने दिखाए गए हैं पोस्टर में। ये देखो, यहाँ पर इस बच्चे को देखो, इस बच्चे को देखो, इस बच्चे को देखो, ठीक है। तो कोई छड़ी के, अ, सहारे चल रहा है, तो कोई चेयर पर बैठकर चल रहा है, ठीक है। तो आप इन बच्चों को देख रहे हो, इनके लिए ना पहले ये वाली टर्म यूज की जाती थी। पहले क्या कहा जाता था इनको? डिसेबल्ड, हिंदी में जिसे कहते हैं हम विकलांग। लेकिन इस टर्म को आज के टाइम पर चेंज कर दिया गया है एंड अब इन बच्चों के लिए, अ, जो है ये वाली टर्म यूज की जाती है, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स। तो ध्यान रखना कि इन बच्चों को पहले डिसेबल्ड या विकलांग कहा जाता था, लेकिन अब इन बच्चों को कहा जाता है चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स। तो ये क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ है कि ये जो टर्म है डिसेबल्ड, इसको चेंज करके अब इन बच्चों को क्या कहा जाता है। तो इन बच्चों को चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स कहा जाता है। इन बच्चों को लेकर भी लोगों के स्टीरियोटिपिकल थॉट्स होते हैं जिनके बारे में यहाँ इन पैराग्राफ में बताया गया है। Their own feelings and thoughts also are given. तो इन बच्चों के थॉट, अ, जो है वो भी बताए गए हैं, जैसे कि ये बच्चा कह रहा है कि मैं इतना अलग क्यों हूँ, लोग मुझे देखते हैं, लोग मेरी तरफ स्टेयर करते हैं, लोग मुझे घूरते हैं तो मुझे शर्म आती है एंड मेरा लोगों की आंखों से छुप कर रहने का मन करता है। तो इस तरीके से इन बच्चों के थॉट प्रोसेस, इन बच्चों के फीलिंग्स को यहाँ पर बताया गया है कि इनको कैसा महसूस होता है। Discuss what these children are saying about stereotypes regarding them and why. आप एक एक पोस्टर को देख सकते हैं, इनके बारे में डिस्कस कर सकते हैं, हालांकि ये एग्जाम में नहीं आएगा। Do you think children with special needs should be part of regular school or study in separate school? तो यहाँ पर आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि ये जो बच्चे हैं जिनके लिए हम कौन सी टर्म यूज कर रहे हैं, चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स, इन बच्चों को क्या रेगुलर स्कूल में भेजना चाहिए या इनके लिए सेपरेट स्कूल होना चाहिए? तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। Discrimination happens when people act on their prejudices और stereotypes. जब लोग prejudices and stereotypes के बेसिस पर बिहेव करते हैं, एक्ट करते हैं, तभी सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन की शुरुआत हो जाती है। So we can say prejudices and stereotypes both leads to discrimination. That means prejudice की वजह से भी, स्टीरियोटाइप की वजह से भी सोसाइटी में भेदभाव क्रिएट होता है। अगर हम दोनों टर्म का डिफरेंस जाने तो prejudice का मतलब होता है प्री जज कर लेना, बिना किसी एविडेंस के लोगों के बारे में जजमेंट पास करना। स्टीरियोटाइप का मतलब होता है आपकी घिसी पिटी सोच, इस तरीके की सोच जो एकदम फिक्स है, जिसको आप चेंज नहीं करना चाहते। अब दोनों के एग्जाम्पल लेते हैं। prejudice का मतलब कि आपने बिना एविडेंस के, बिना किसी को जाने पहचाने जजमेंट पास कर ली, एक प्री कंसीव्ड नोशन बना लिया। जैसे कि जनरली ये कहा जाता है हमारे भारत में, जिसको इंग्लिश आती है वो सुपीरियर है, जिसको इंग्लिश आती है उसको नॉलेज होगी, वेयर एज इंग्लिश के आधार पर लोगों को जज कर लिया जाता है। जिसको इंग्लिश कम आती है या बिल्कुल बोलनी नहीं आती तो उनको इलिटरेट कह दिया जाता है, राइट। एंड स्टीरियोटाइप का मतलब हुआ कि आपके जो फिक्स आइडिया हो गए, फिक्स थॉट प्रोसेस हो गए। जैसे कि ये कहना लड़कों को ड्राइविंग स्किल्स आती है, लड़कियों के पास ड्राइविंग स्किल्स नहीं होती। लड़कियां अच्छा कुकिंग करती हैं, लड़के, लड़के को पता ही नहीं है किस तरीके से खाना बनाना है, किचन संभालनी है। सो ये सब थॉट प्रोसेस स्टीरियोटाइप हो गए। So that means prejudice and stereotypes दोनों की वजह से ही डिस्क्रिमिनेशन होता है। अब डिस्क्रिमिनेशन तरह-तरह से होता है, जैसे कि अगर आप किसी इंसान को नीचा दिखाने के लिए कोई काम करते हो तो वो भी एक डिस्क्रिमिनेशन का पार्ट है। If you stop them from taking part in certain activities, अगर आप किसी इंसान को एक सर्टेन एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करने के लिए रोक रहे हो तो ये भी डिस्क्रिमिनेशन है। या फिर आप किसी इंसान को एक सर्टेन जॉब करने से रोक रहे हो तो भी ये आप उसके साथ भेदभाव कर रहे हो। या फिर stop them from living in certain neighbourhoods, या फिर आप किसी इंसान को एक प्रॉपर मोहल्ले में, एक नेबरहुड में रहने से मना कर रहे हो, ये भी डिस्क्रिमिनेशन का पार्ट है। और you prevent them from taking water from the same well and hand pump, that means कि या आप मोहल्ले में जो सेम वाटर, सेम टैप या सेम नलका लगा हुआ है जहां से सारे गांव के लोग, सारे मोहल्ले के लोग पानी लेते हैं, लेकिन आप एक स्पेसिफिक ग्रुप को वहां से पानी नहीं लेने देते। जैसे कि अनटचेबल्स के साथ पहले क्या होता था कि सभी गांव के लोग जिस एरिया से पानी ले रहे हैं उन लोगों के टैप वाटर से अनटचेबल्स पीपल को पानी लेने नहीं दिया जाता था। अब अनटचेबल की कैटेगरी में किनको डाला हुआ था? जो स्कैवेंजर्स थे, जो मैनुअल स्कैवेंजिंग किया करते थे, तो उन लोगों को मेन वाटर से, मेन टैप से पानी नहीं लेने दिया जाता था, जो कि एक डिस्क्रिमिनेशन का ही पार्ट है। या फिर उन लोगों को ना तो आप सेम ग्लास में या फिर सेम कप में ना चाय पीने देते हो, ना उनको उसी ग्लास में पानी देते हो। तो ये जो होता है ना, चाय पानी के लिए भी ग्लासेस अलग रखना, ये सब डिस्क्रिमिनेशन का ही पार्ट है। तो डिस्क्रिमिनेशन तरह-तरह से होता है।
Discrimination can take place because of several reasons. Discrimination that means भेदभाव। तो भेदभाव ना बहुत सारे कारणों की वजह से होता है। जैसे कि हमने चैप्टर वन में समीर एक एंड समीर दो की स्टोरी को जाना था। They both were different from each other in many ways. Sameer एक, समीर दो दोनों ही बहुत सारी चीजों में एक दूसरे से अलग थे। For example, they belong to different religion. Sameer एक एंड समीर दो दोनों ही अलग-अलग धर्म से बिलोंग करते थे। अब अलग-अलग धर्म से ये दोनों बिलोंग करते हैं तो ये किस चीज का एस्पेक्ट हुआ? ये हुआ डाइवर्सिटी का एस्पेक्ट। डाइवर्सिटी के बारे में हमने चैप्टर वन में बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है। सो, ये जो एस्पेक्ट है कि दोनों का धर्म अलग है तो ये डाइवर्सिटी का पार्ट हुआ। लेकिन डाइवर्सिटी की वजह से भी हमने ये देखा है कि सोसाइटी में डिस्क्रिमिनेशन हो जाता है। जैसे कि एक सर्टेन लैंग्वेज बोलने वाले लोग दूसरी भाषा बोलने वाले लोगों को अपने से इंफीरियर दिखाते हैं, या एक पर्टिकुलर धर्म के जो लोग हैं वो दूसरे धर्म के लोगों को अपने से नीचा दिखाएँगे, या फिर एक स्पेसिफिक रीजन, रीजन का मतलब होता है एरिया, एक स्पेसिफिक एरिया में रहने वाले लोग दूसरे एरिया में रहने वाले लोगों को नीचा दिखाते हैं। सो कहने का मतलब है कि डिस्क्रिमिनेशन ना हमने डाइवर्सिटी में भी देखी है कि डाइवर्सिटी में देखो, डाइवर्सिटी का मतलब क्या है? एक दूसरे से अलग होना। अब ये एक दूसरे से अलग होने का मतलब क्या है कि ये एक खूबसूरती का पार्ट है, राइट? ये एक खूबसूरती का पार्ट है। अगर सब लोग इक्वल होंगे तो फिर, अ, ना तो लाइफ में एनरिचमेंट होगी, ना लाइफ में कोई एक्साइटमेंट होगा। बट जब लोग डाइवर्सिटी को अलग नजरिए से देखते हैं, जैसे कि अगर लोग ये सोचें कि हम सुपीरियर हैं, सामने वाला हमसे इंफीरियर है, तो वो डाइवर्सिटी में डिस्क्रिमिनेशन आ जाता है। सो, जो लोग हैं वो अपने से दूसरों को नीचा दिखाते हैं कस्टम एंड प्रैक्टिसेस के बेसिस पर। कुछ कल्चर के लोग दूसरे कल्चर के लोगों को, अ, जो है अपने से नीचा दिखाएँगे। सो ये सब जो कारण होते हैं जिनकी वजह से डाइवर्सिटी में भी डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है। अनदर डिफरेंस जो हमने देखा समीर एक एंड समीर दो में, वो था इकोनॉमिक बैकग्राउंड का डिफरेंस। देखो, अगर हम समीर एक की बात करें तो वो रिच था, बट समीर दो जो था वो पुअर था। This difference, as you have already, uh, you know, read that it is not the part of diversity because it is the part of inequality. ध्यान रखना कि अगर इकोनॉमिक बैकग्राउंड में डिफरेंस है तो ये डाइवर्सिटी का पार्ट नहीं है, ये इनइक्वालिटी का पार्ट है। इनइक्वालिटी का मतलब होता है असमानता।
People who are poor do not have the resource और मनी। जो लोग गरीब हैं उनके पास इनफ रिसोर्सेज नहीं है, इनफ मनी नहीं है, इनफ अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो ये लोग जो हैं इन लोगों के साथ क्या होता है, डिस्क्रिमिनेशन होता है। ठीक है, So the poor people do not have enough money to meet their basic needs of food, clothing and shelter. तो गरीब लोगों के पास ना प्रॉपर अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, ना उनके पास प्रॉपर पैसा है कि वो फूड, क्लोथिंग एंड शेल्टर जैसी बेसिक नीड्स को पूरा कर पाए। गरीब लोग जो है इनके साथ डिस्क्रिमिनेशन हर जगह होता है, चाहे ऑफिस में देख लो, हॉस्पिटल्स में देख लो, स्कूल में देख लो। गरीब लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन इसलिए होता है क्योंकि लोगों से इनको कोई फायदा नहीं होता, right. Where they are treated badly because they are poor. तो गरीब लोगों को बैड तरीके से ट्रीट किया जाता है, इनके साथ इल ट्रीटमेंट बहुत होता है। Some people may experience both kind of discrimination. कुछ लोग ऐसे हैं जिनके साथ दोनों तरीके का डिस्क्रिमिनेशन होता है, जैसे कि एक तो वो गरीब हो गए एंड दूसरा ये they belong to group whose culture is not valued. एक तो गरीब, उसके साथ साथ वो ऐसे ग्रुप से बिलोंग करते हैं जिनका कल्चर को लोग वैल्यू नहीं करते, जैसे कि ट्राइबल पीपल हो गए या फिर कुछ अदर रिलीजियस ग्रुप हो गए या फिर किसी पर्टिकुलर रीजन में रहने वाले लोग हो गए, तो इनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है किसी न किसी आधार पर। In the following section we will look at how a famous Indian was discriminated against. आगे हम ये जानेंगे, एक स्टोरी जानेंगे एक फेमस पर्सनालिटी के बारे में जिनको डिस्क्रिमिनेशन देखना पड़ा था। This will help us to understand the ways in which caste was used to discriminate against large number of people. तो हम ये जानेंगे कि कास्ट के बेसिस पर किस तरीके से लोगों के साथ डिस्क्रिमिनेशन हुआ है। हालांकि ये चीज अभी हम आगे पढ़ेंगे। A common stereotype about some Muslim is that they are not interested in educating girls, they do not send their girls to school. तो कॉमन स्टीरियोटाइप जो मुस्लिम्स के बारे में लोगों ने बनाया हुआ है वो ये है कि मुस्लिम्स ना अपनी लड़कियों को पढ़ाना लिखाना नहीं चाहते, इसीलिए वो अपनी लड़कियों को स्कूल में नहीं भेजते। इसकी ना फिर प्रॉपर स्टडी की गई एंड स्टडी करके ये पता लगाया गया कि भाई रीजन क्या है कि मुस्लिम अपनी लड़कियों को स्कूल में क्यों नहीं भेजते। तो स्टडी से ये पता चला that poverty among Muslim is an important reason why Muslim girl do not attend school और drop out school after a few years. तो स्टडी के अनुसार ये पता लगाया गया कि जो पॉवर्टी है ना, गरीबी जो है, यही एक मेन रीजन है जिसकी वजह से मुस्लिम लड़कियां स्कूल नहीं जा पाती या फिर अगर स्कूल जाती हैं तो आफ्टर अ फ्यू इयर्स वो स्कूल से ड्रॉप आउट ले लेती हैं।
Wherever effort has been made to reach out education to the poor, हमारी जो गवर्नमेंट है वो इस चीज पर लगातार कोशिश करती है कि सभी बच्चों को एजुकेशन मिले। तो हमारी गवर्नमेंट ने इस चीज के लिए कोशिश की है प्रॉपरली एंड कंसिस्टेंटली कि हर एक गरीब परिवार के बच्चे स्कूल में जाएं, एजुकेशन लें। There, the Muslim community has shown an interest in sending their girls to school. So जब ऐसी फैसिलिटीज मुस्लिम कम्युनिटी को मिली है तो उन्होंने अपनी लड़कियों को स्कूल में भेजा है। तो हम कह सकते हैं कि जो ये धारणाएं हैं ना कि मुस्लिम लोग अपनी लड़कियों को स्कूल में नहीं भेजते, ऐसा ये नहीं है कि वो नहीं पढ़ाना चाहते, उसके पीछे वाकई में रीजन क्या है, या तो स्कूल बहुत दूर है या फिर, अ, जो कुछ मुस्लिम कम्युनिटी के जो लोग हैं वो थोड़े गरीब हैं, गरीबी के कारण वो बच्चों को स्कूल नहीं भेज पाते। For example, in the state of Kerala, the distance between the school and the home is not much. अगर केरला स्टेट की बात की जाए तो वहां पर ना घर का एंड स्कूल का रास्ता ज्यादा डिस्टेंस पर नहीं है। ऐसा इसलिए है क्योंकि केरला गवर्नमेंट ने ये इंश्योर किया कि सभी बच्चे स्कूल जाकर पढ़ाई करें, सभी बच्चे एजुकेशन लें। अदरवाइज होता ये है कि अगर स्कूल ज़्यादा दूरी पर होता है तो जो पुअर फैमिली के लोग हैं वो अपने बच्चों को स्कूल में नहीं भेजते एंड लड़कियों को इस डर की वजह से स्कूल में नहीं भेजा जाता क्योंकि उनको सेफ्टी का डर रहता है। तो इसीलिए केरला स्टेट में घर का एंड जो स्कूल का डिस्टेंस है वो ज़्यादा नहीं है। इसके अलावा रूरल एरियाज में टीचर्स को भेजने के लिए गवर्नमेंट ने बस सर्विस भी प्रोवाइड कर रखी है। तो जो गवर्नमेंट टीचर्स हैं उनको बस सर्विस प्रोवाइड की गई है ताकि गांव के इलाकों में जाकर अध्यापक पढ़ा सकें। एंड जो टीचर्स रूरल, रूरल एरियाज में जाकर पढ़ा रहे हैं उनमें से 60% विमेन हैं। ये जो अभी हमने फैक्टर्स देखे हैं जैसे कि स्कूल का एंड घर का डिस्टेंस कम होना एंड जो गवर्नमेंट टीचर्स हैं उनको बस सर्विस प्रोवाइड करना, इन फैक्टर्स की वजह से जो गरीब फैमिली के लोग हैं एंड जो मुस्लिम गर्ल्स हैं अब वो लार्ज अमाउंट में, लार्ज नंबर में स्कूल जा रही हैं एंड स्कूल अटेंड कर रही हैं। केरला के अलावा अगर हम अदर स्टेट की बात करें जहां पर ऐसे एफर्ट नहीं किए गए तो वहां पर हमने ये देखा है कि जो पुअर फैमिली के बच्चे हैं, मुस्लिम गर्ल्स हैं, ट्राइबल कम्युनिटी के जो बच्चे हैं and so called lower caste जो एग्जिस्ट नहीं करती बट सोसाइटी ने उसको बना रखा है, तो इनके जो बच्चे हैं वो स्कूल अटेंड नहीं कर पा रहे। तो इसीलिए गवर्नमेंट को इंश्योर करना चाहिए कि सभी बच्चे स्कूल अटेंड करें एंड टीचर्स को बस सर्विस प्रोवाइड करनी चाहिए। इसके अलावा स्कूल का एंड घर का डिस्टेंस कम होना चाहिए एंड जो लड़कियां हैं, जो बच्चे हैं स्कूल के, उनको प्रॉपर सेफ्टी प्रोवाइड होनी चाहिए।
सो देयरफॉर हम ये कह सकते हैं कि गरीबी की वजह से मुस्लिम लड़कियां स्कूल नहीं जा पाती, ना कि रिलीजन की वजह से। सो, हमने ये नहीं कहना है कि भाई इस रिलीजन के लोग ऐसे हैं, नहीं, सिर्फ गरीबी एक कारण हो सकता है, इनइक्वालिटी एक कारण हो सकता है, धर्म एक कारण नहीं हो सकता। सो, यहाँ पर क्या आपको ध्यान रखना है कि मुस्लिम गर्ल्स इसलिए स्कूल नहीं जा पाती due to the poverty, not due to the religion. ठीक है, अब जो ये आगे वाला पार्ट है ऑन बीइंग डिस्क्रिमिनेटेड अगेंस्ट, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। देखो चैप्टर बड़ा है, चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें समझने वाली हैं, तो इसलिए इस चैप्टर को हम इस तरीके से पार्ट्स में पढ़ रहे हैं। लास्ट में सारे पार्ट कंप्लीट होने के बाद मैं सभी वीडियोस को कंपाइल कर दूंगी। आप मेरे साथ टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर जुड़ सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Till then bye bye, thank you so much.